नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news पर। मैं हूं आपके साथ राजमोहन तिवारी। बिहार विधानसभा चुनाव का शंखनाद अभी बाकी है, लेकिन उसके पहले बिहार में राजनीतिक पार्टियों का गठजोड़ जारी है। बुधवार को भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, जिससे कन्हैया कुमार जुड़े हुए हैं, और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, दोनों वाम दलों के नेताओं ने राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह से मुलाकात की और बिहार में नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली एनडीए को हराने के लिए साथ चुनाव लड़ने पर सहमति जता दी है। यानी बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में नीतीश कुमार को कुर्सी से उतार फेंकने के लिए तेजस्वी और कन्हैया साथ मिलकर एनडीए के खिलाफ मोर्चा खोलते नजर आ सकते हैं। अगर तेजस्वी और कन्हैया के साथ मिलकर नीतीश कुमार के खिलाफ मैदान में उतरते हैं तो इसमें कोई शक नहीं कि नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली एनडीए को इनके तीखे हमलों से बचना काफी मुश्किल होने वाला है, क्योंकि एक तरफ जहां TejashwiYadav नीतीश कुमार पर हमलावर हैं, तो वहीं कन्हैया कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पहले से ही 36 का आंकड़ा रहा है। और जिस तरह कन्हैया कुमार मोदी सरकार की नाकामियों को बारीकियों से उधेड़ते हैं, उसे देखकर यह कहा जा सकता है कि महागठबंधन में कन्हैया कुमार के शामिल हो जाने से बिहार महागठबंधन दोनों छोरों पर काफी मजबूत दिखेगा। एक तरफ जहां TejashwiYadav नीतीश कुमार के शासनकाल की नाकामियों को जनता के सामने रखेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ कन्हैया कुमार मोदी सरकार पर निशाना साधते नजर आ सकते हैं। लेकिन इन सब के बीच एक बड़ा सवाल है कि क्या कन्हैया कुमार महागठबंधन की टिकट पर विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे? क्या राजद इस बार कन्हैया को उनके निर्वाचन क्षेत्र से टिकट देगी? कन्हैया कुमार का घर जिस विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है उसका नाम है तेघड़ा विधानसभा। इस सीट पर फिलहाल राजद का कब्जा है। राजद ने 2015 में यहां जीत दर्ज की है, लेकिन उसके पहले उन्नीस सौ बासठ से 2010 तक भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का इस सीट पर कब्जा रहा है और कन्हैया कुमार भी इसी पार्टी से जुड़े हुए हैं। इसलिए उम्मीद की जा सकती है कि इस बार विधानसभा चुनाव में कन्हैया कुमार तेघड़ा विधानसभा से महागठबंधन के टिकट पर चुनाव लड़ते दिखाई दे सकते हैं। आपको बता दें कि पिछले साल 2019 लोकसभा चुनाव में कन्हैया कुमार बेगूसराय से वाम दलों के संयुक्त प्रत्याशी थे। वाम दलों ने राजद से उम्मीद लगाई थी कि वो कन्हैया कुमार के सामने अपना उम्मीदवार नहीं खड़ा करेगी, लेकिन राजद ने कन्हैया कुमार के सामने अपना उम्मीदवार खड़ा कर वाम दलों का तगड़ा झटका दिया था। उस चुनाव में कन्हैया कुमार को बीजेपी के कद्दावर नेता गिरिराज सिंह से चार लाख बाईस हजार वोटों से हार का सामना करना पड़ा था, जबकि तीसरे नंबर पर रहे राजद के तनवीर हसन को लगभग दो लाख वोट मिले थे। माना जाता है कि तेजस्वी ने कन्हैया के सामने अपना उम्मीदवार कन्हैया के बढ़ते सियासी कद को देखते हुए उतारा था। तेजस्वी को डर था कि अगर कन्हैया चुनाव जीत गए तो युवा नेता के तौर पर वो तेजस्वी से ज्यादा आगे निकल जाएंगे। आपको बता दें कि कन्हैया कुमार की उम्र तेजस्वी से दो साल ज्यादा है। कन्हैया कुमार जहां तैंतीस साल के हैं तो वहीं TejashwiYadav इकतीस साल के हैं। अब देखना यह है कि तेजस्वी और कन्हैया एनडीए को हराने के लिए साथ आते हैं या फिर तेजस्वी का कन्हैया के प्रति जो सियासी डर है वो इस बार भी विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। हालांकि इसके लिए हमें थोड़ा इंतजार करना होगा। इस सियासत के खेल में आगे क्या कुछ होता है उससे जानने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।